सिस्टमेटिक ट्रेडिंग गाइस, ये एक ऐसा ट्रेडिंग का टेक्निक है जो लॉस मेकर को भी प्रॉफिट मेकर में कन्वर्ट करने की क्षमता अपने अंदर रखता है। क्या है सिस्टमेटिक ट्रेडिंग, कैसे आप कर सकते हैं, ये सभी पर हम बात करेंगे। इंक्लूडिंग मी, मैं भी सिस्टमेटिक ट्रेडिंग को ही फॉलो करता हूं। इसकी जरूरत आखिर क्यों पड़ रही है, आप लोग समझो कि आप लोग मार्केट में ड्यूरिंग द लाइव मार्केट आपके अंदर बहुत ज़्यादा साइकोलॉजी का इशू हो जाता है। आप लोग लाइव मार्केट में इमोशनल डिसीजन लेने लगते हो एंड साथ ही साथ आप लोग रैंडम ट्रेडिंग की तरफ भी जाते हो जिसका रिजल्ट बहुत ज़्यादा खराब आता है। ऑल्सो आप लोग ओवर ट्रेडिंग के पीछे भी जाते हो जिससे आप लोग कहीं ना कहीं बिग लॉसेस का सामना करना पड़ता है। इन सभी का सॉल्यूशन गाइस सिस्टमेटिक ट्रेडिंग में आपको मिल जाएगा। सिस्टमेटिक ट्रेडिंग मतलब क्या, आप एल्गो ट्रेडिंग समझ रहे हो? नहीं गाइस, एल्गो ट्रेडिंग अलग होता है। एल्गो ट्रेडिंग मशीन द्वारा, सॉफ्टवेयर द्वारा किए जाते हैं। सिस्टमेटिक ट्रेडिंग हमारे और आपके जैसे ट्रेडर्स द्वारा की जाती है। क्या है, आइए हम चीज़ों को बहुत ज़्यादा डिटेल में समझेंगे। ध्यान रखना गाइस, ये वीडियो इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्रैक्टिकल में आप लोगों को यही सारी चीज़ें काम आने वाली है। सिस्टमेटिक ट्रेडिंग, जैसा कि आप नाम से ही समझ सकते हो कि इसमें क्या होता है, इसमें आप एक सिस्टम के तहत काम करोगे, ठीक है। आपके पास एक पूरा का पूरा सिस्टम होता है जिससे कि उसमें एंट्री कब करनी है, कैसे करनी है, एग्जिट कब करनी है, कैसे करनी है, एसएल क्या होगा, risk management क्या होगा, कितनी एंट्री करोगे आप, ये सारा चीजें इंक्लूड होता है एक सिस्टम के अंदर। इन सभी को फॉलो करना होता है केवल और केवल। इसके देखो बेनिफिट भी बहुत ज्यादा है, वो क्या है अभी मैं आपको धीरे धीरे गिनवाऊंगा। देखो सिस्टमेटिक ट्रेडिंग में सबसे पहले आपके पास एक सिस्टम होना चाहिए। सिस्टम मतलब क्या, देखो सिस्टम मतलब सीधी सी बात है कि आपकी कोई भी स्ट्रेटजी हो गई, ठीक है। सपोज करो कि कोई सा भी एक्सवाइजेड स्ट्रेटजी होगी, जरूरी नहीं है कि आप सभी लोग आरएसआई पे काम करते हो, कुछ लोग हो सकता है ईएमए पे काम करते हो, कुछ लोग हो सकता है कि प्राइस एक्शन पर काम करते हो, कुछ लोग हो सकता है कि भैया सपोर्ट रेजिस्टेंस पर काम करते हो। काफी सारे चीजें लोगों के ट्रेडिंग करने के टेक्निक में होती है। देखो सिस्टम से हमारा मतलब क्या है, चीजों को समझो। सिस्टम से मतलब ये है, एक चीज चीजों को थोड़ा सा दिमाग में डालो गाइस, आपके हाथ में है क्या कि मार्केट गैप अप ओपन होगा कि गैप डाउन ओपन होगा कि साइडवेज रहेगा, क्या आपके हाथ में है या फिर मार्केट आपको बता करके ऐसा होता है? इसका आंसर है नहीं, ऐसा बिल्कुल आप नहीं जानते गाइस। पहले चीजों को समझो, stock market की जो दुनिया है ना वो पूरा का पूरा प्रेडिक्शन पर चलता है, ठीक है। और एक चीज आप और जान लो, प्रेडिक्शन मतलब क्या हो गया कि हंड्रेड परसेंट आप सही हो गए, बिल्कुल गलत है। एनालिसिस मतलब क्या होता है, पहले सभी लोग मेरे से ये बताओ, बहुत सारे लोग सोचते हैं कि भैया एनालिसिस, हम लोग एनालिसिस करते हैं। एनालिसिस मतलब क्या होता है कि मार्केट में जो पास्ट में बार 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 चीजें जो रिपीट हुई है ना, जो भी चीजें रिपीट हुई, जैसा कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सपोर्ट टूट गया तो सेल कर दो, ठीक है। तो पास्ट में काफी बार वो सपोर्ट ब्रेक हुआ और मार्केट काफी बार उसमें से नीचे गया और कम बार फेल हुआ, मतलब 70-80% बार वो पास हो रहा है, 10-20% बार फेल हो रहा है। तो आप इसको मानोगे एक एनालिसिस हो गया कि ये प्रेडिक्शन हो गया कि मतलब पास्ट में भैया सपोर्ट बना 10 में 10 बार ब्रेक हुआ तो उसमें 8 बार मार्केट नीचे गया, 2 बार नहीं गया, तो इसकी एक्यूरेसी होगी। इसी पर हम बिलीव करके कहीं ना कहीं सेल करने का डिसीजन लेते हैं। तो सिस्टमेटिक ट्रेडिंग में गाइस आप चाहे कोई से भी स्ट्रेटजी इस्तेमाल करो, चाहे आप आरएसआई, बोलिंजर, जो भी मर्जी वो इस्तेमाल करो, आप सभी लोगों के पास एंट्री करने का क्राइटेरिया होता है, एंट्री करने की कुछ ना कुछ कंडीशंस होती हैं, एसएल कहाँ पर होता है वो पता होता है, रिस्क क्या होता है अभी मैं उसके बारे में बात करूंगा, एंड इसको थोड़ा सा और ज्यादा डिकोड करते हैं। देखो सिस्टमेटिक ट्रेडिंग करने से ये भी फायदा है कि जो हम लोग लाइव मार्केट में, सबसे बड़ा तो फायदा ये है कि जो जैसे ही हम लोग लाइव मार्केट में जब जाते हैं ना, अगर मार्केट गलती से भी थोड़ा सा हम लोग को लॉस दे दिया तो वहां पर क्या होता है, वहां पर हम लोग इमोशनल डिसीजन लेने लगते हैं कि भैया लॉस कैसे दे दिया, दो लॉट के जगह अब चार लॉट में काम करो, ठीक है। इस तरह से हम लोग लॉट्स भी बढ़ाते रहते हैं और पता नहीं है कोई सिस्टम तरीका फॉलो नहीं है। ग्रीन कैंडल देख करके आप बाई कर लोगे, रेड कैंडल देख करके सेल कर देते हो। इस तरह से जो रैंडम ट्रेडिंग करते हो ना गाइस, ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक होती है और यही आपके लॉसेस का कारण भी है। सिस्टमेटिक ट्रेडिंग में फॉलो करने के क्या क्या तरीके हैं, पहले चीजों को समझो। देखो सबसे पहला तो आपके पास एंट्री करने का फिक्स सेटअप होना चाहिए, ठीक है। देखो जरूरी नहीं है, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप सभी लोग किसी एक ही सेटअप को फॉलो करो, आप लोगों के कंडीशन अलग-अलग हो सकते हैं। कोई आरएसआई जिसको अच्छा लगा वो करे, कोई ईएमए पर काम कर सकता है, या फिर कोई मल्टीपल चीजों पर काम कर सकते हो आप। लेकिन आप लोगों के कहीं ना कहीं एक कंडीशन होगी कि एंट्री कब करना है आप लोग को। जैसे कि आरएसआई साठ चालीस मान लो, तो 40 पे आया तो आपको बाई करना है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। तो आप लोगों के पास क्या होगा, आप लोगों के पास एंट्री करने का जो, जो भी क्राइटेरिया है वो आप अपने सिस्टमेटिक ट्रेडिंग में डाल लो कि भैया ये जब, जब तक नहीं होगा तब तक हम एंट्री नहीं करेंगे। तो इससे क्या होगा, इससे आप लोग मार्केट की चाल उठा पटक के हिसाब से आप डिसीजन अपना नहीं बदलोगे। एक चीज समझो मेरे प्यारे दोस्तों, कोई भी स्ट्रेटजी हो 100% काम नहीं करती है, इतना चीज दिमाग में डाल लो। तो सबसे पहले तो आपके पास एक सेटअप होना चाहिए जिसकी एक्यूरेसी हाई हो, जो हर एक टाइप के मार्केट में काम करे। फिर आपको क्या करना है, आपको उसको फॉलो करना है। अब आपके पास एंट्री करने का रूल आ गया तो आप अपनी एंट्री को फिक्स कर लो, आप उसके रूल्स बना लो कि भैया जैसे सपोर्ट ब्रेक होने पर आपको बाई करना है, या फिर ईएमए के नीचे आने पर बाई करना है, या फिर बॉलिंजर के नीचे आने पर बाई करना है। तो आप अपने रूल्स को रिटर्न कर लो कि बाई करने की कंडीशन क्या होंगी और सेल करने की कंडीशन क्या होगी। जब तक वो कंडीशन फुलफिल ना हो तब तक आपको क्या करना है, तब तक आपको मार्केट में वेट करना है, कोई भी रैंडम ट्रेडिंग नहीं करनी। इससे बेनिफिट क्या होगा गाइस, देखो रियल मार्केट में, लाइव मार्केट में काफी सारी चीजें होती हैं, कभी आपको कुछ दिखेगा, कभी आपको कुछ दिखेगा, लेकिन नहीं, आपको मल्टीपल चीजों पे फोकस गाइस नहीं करना है। आपको सिंपल मैं बता रहा हूँ, एक स्ट्रेटजी भी काफी होती है अगर आपके उस पर अच्छी पकड़ बन जाए तब की मैं बात कर रहा हूँ। तो सबसे पहले तो आप अपना एंट्री बाय या सेल का कंडीशन कर लो, फिर आपका एसएल उसमें फिक्स होना चाहिए। आप कोई सा भी ट्रेड करोगे गाइस, आपके एसएल कहीं ना कहीं लगते ही हैं, तो आपका एसएल लेने का रूल होना चाहिए कि एसएल कितना है, ठीक है। आपको एसएल पता चल गया। सेकंड कंडीशन, इसके बाद क्या कर सकते हो, इसके बाद आपको करना है कि एंट्री कर लिया, एसएल भी पता चल गया। अब बात करनी है कि मैक्स ट्रेड, मतलब भैया आपका मैक्स ट्रेड कितना होना चाहिए, ठीक है, एक दिन में। अब आपने लिए फिक्स कर लो, एक ट्रेड, दो ट्रेड या तीन ट्रेड। तीन से ज्यादा करोगे तो ये समझ जाओ कि आप भयंकर वाले ओवर ट्रेडिंग जोन में जा रहे हो। मेरे हिसाब से तो दो ट्रेड मैक्सिमम फिक्स होते हैं, ठीक है। साथ ही साथ ये भी दिमाग में आप सेट कर लो, क्योंकि देखो एसएल जाता है, मैं बता रहा हूँ मार्केट में कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जिसके एसएल नहीं जाते हैं, कभी ना कभी एसएल जाएंगे। लेकिन खिलाड़ी जानते हो कौन है? खिलाड़ी वो है जो एसएल के बाद पता कर ले कि अब नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या है, नेक्स्ट स्टेप क्या है भैया, अब एसएल के बाद क्या करना है, कोई ट्रेड करना है कि नहीं करना है, कब करना है, कब नहीं करना है, क्या डिसीजन लेना है। इसके लिए आप इसको भी फिक्स कर लो एकदम, क्योंकि देखो आप अगर रैंडमली काम करोगे तो ये गड़बड़ हो जाएगी। आप फिक्स रूल बना लो कि एसएल जाने पर क्या करना है और प्रॉफिट जाने के बाद क्या आपको ट्रेड करना है कि नहीं करना है। कोशिश करो कि प्रॉफिट अगर हो जा रहा है तो आप ट्रेड ना करो, ठीक है। तो अगर पहला ट्रेड में एसएल चला गया तो आप दूसरी एंट्री के बाद करो, नेक्स्ट स्टेप आपका रेडी होना चाहिए, जिससे आपका क्या होगा, जिससे आपका कभी भी माइंड डिस्टर्ब नहीं होगा, आप इमोशनली अटैचमेंट वाला काम नहीं करोगे। इसके बाद आती है कंडीशन गाइज risk management का पार्ट, जो हम लोग हमेशा इग्नोर करते हैं। कोई भी बंदा हो ना, रिस्क की बात कर लो तो उसको इतना बोरिंग लगेगा कि भैया कुछ कहने के नहीं। जब लेकिन जब दो चार पांच लाख मार्केट को दे देगा तब उसके दिमाग में घुसेगा कि अच्छा रिस्क का नाम का भी कोई चीज होता है, ठीक है। तो आप मेरे प्यारे दोस्तों रिस्क अपना फिक्स कर लो कि आप डेली कितना लॉस ले सकते हो। आपकी जितनी क्षमता हो, किसी को हो सकता है हजार रुपये हो सकता है, किसी को हो सकता है दो हजार ले ले, किसी को हो सकता है दो लाख भी ले ले, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आप अपने फिक्स लॉस कर लो। अब देखो, अब एसएल तो जरूरी नहीं है कि रोज फिक्स ही मिलेगा, कभी हो सकता है आपको बीस पॉइंट का एसएल मिल जाए, कभी हो सकता है पचास पॉइंट का एसएल मिल जाए। तो आपके रिस्क के हिसाब से क्वांटिटी होनी चाहिए। जैसे कि मान लो छोटा एसएल मिल गया तो आप क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा लो, तीन की जगह चार लोट ले लो। अगर बड़ा एसएल मिल गया तो क्वांटिटी थोड़ी सी घटा लो, दो के जगह एक ही लोट में काम करो, ठीक है। तो इससे क्या हो गया, इससे आपको पता चल गया मेरे प्यारे दोस्तों जैसे कि मान लो कि आपका 2000 का रिस्क है, ठीक है, अगर आपको 50 पॉइंट का निफ्टी में एसएल मिलेगा तो इसमें करो कि कितना होगा, बारह सौ पचास रुपये एक लॉट में, तो आप मान के चलो कि दो लॉट में काम लगभग कर सकते हो, ठीक है। तो आपको पता चल गया ना एंट्री लेते समय कि आपके दाव पे पच्चीस सौ रुपए लगे हुए हैं, ठीक है, पहले से ही तैयार कर लो। अब किसी को बड़ा लग रहा है तो भैया किसी का अगर ऐसा छोटा है हजार रुपए का ही है तो वो यहाँ पर एक ही लॉट करे, दो लॉट की जगह वो एक लॉट करे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे उनको ये पता चलेगा कि भैया चलो ट्रेड तो मैंने ले लिया, हजार बारह सौ का मेरा रिस्क है जो मेरे बजट के अंदर है। फिर आपको क्या करना है, जब ये सारी चीजें हो जाए तो गाइस आपको कोशिश देखो करना है, आपको ऐसा नहीं करना है कि कभी आप आर एस आई पे काम करो, कभी उड़ के चले गए एम ए सी डी पर, कभी चले गए ई एम ए पर, कभी चले गए डी एम ए पर, कभी चले गए प्राइस एक्शन पर। ऐसे आपको रैंडमली अगर कूदते चलोगे ना इधर से उधर, तो मैं बता रहा हूँ, लिख के दे रहा हूँ गाइस, आप घूम फिर के या तो जीरो पे आ जाओगे प्रॉफिट करने के बाद भी, या तो जीरो से भी नीचे माइनस में चले जाओगे, माइनस मतलब लॉस, ठीक है। और ये गाइस मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ गाइस, मैंने बहुत सिस्टम पर काम किया हुआ है। देखो दस चीजों को मिक्स करोगे तो कहानी खराब हो जाएगी। आपको जिस पर भी विश्वास लग रहा है, जिस पर भी अच्छा लग रहा है कि भैया चलो आपका आरएसआई अच्छा काम कर रहा है या फिर किसी का प्राइस अच्छा काम कर रहा है, तो आप उसी पर काम करो और रूल्स बेस अपने रूल्स बना लो। देखो आप किसी भी तरह के सिस्टम में अपना रूल्स बना सकते हो, कब एंट्री करना है, कब एग्जिट करना है, कितने क्वांटिटी लेना है, एसएल जाए तो क्या करना है, प्रॉफिट जाए तो क्या करना है, सिंपल सा तरीका है। उसके बाद उसके बाद लाइव मार्केट में, उसके बाद अगर बात करोगे लाइव मार्केट में, तो लाइव मार्केट में फिर आपको क्या करना रहेगा, आपको केवल और केवल वेट करना रहेगा अपने एंट्रीज के लिए और अपने एग्जिट के लिए, ठीक है। इसके बारे में कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। तो इसके अंदर जब आप सिस्टमेटिक तरीके से जाओगे ना तो आपको एकदम पेशेंस रहेगा कि भैया जब तक आपका सिस्टम बन नहीं जाए, ठीक है, जो भी सिस्टम आप काम करो, तब तक आपको क्या करना है, केवल केवल चार्ट को देखना है। जैसे ही एंट्री बन रही है आपको एंट्री कर लो, सीधा सा बात है, एंट्री बन गई तो एंट्री कर लो, प्रॉफिट हुआ तो एग्जिट कर लो, ठीक है। एसएल चला गया तो भी एग्जिट कर लो, क्योंकि आपको पता चल गया कि भैया आपको लॉस हुआ तो कितने का लॉस हुआ। एसएल चले गया उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप भी आपका रेडी है, आप सारी चीजें पहले से ही रेडी रखे हो, तब आपको पता चलेगा कि भैया अच्छा अगला क्या करना है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आप बहुत ही पीस ऑफ माइंड के साथ ट्रेडिंग करोगे। और यकीन मानो मेरे प्यारे दोस्तों, जिस, जिसने भी ये सिस्टमेटिक ट्रेडिंग को फॉलो किया है ना, उनके रिजल्ट बहुत ज़्यादा बेहतर मिलते हुए जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि देखो रियल मार्केट में लॉस लेने के बाद ना डिसीजन ले पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, हम लोग इमोशनल हो जाते हैं और इमोशनल में कभी भी फायदा नहीं होता। ये देखो पूरा है बिजनेस, ठीक है, पूरा का पूरा ट्रेडिंग है एक बिजनेस, और बिजनेस में ना दिल काम नहीं करता, इमोशन काम नहीं करता, आपका दिमाग काम करेगा। और अगर दिमाग से काम करोगे आप तभी आप इसमें सस्टेन कर पाओगे।
आप आज ही ट्राई करो अपने सिस्टमेटिक ट्रेडिंग को बनाने का, और ये आप कर सकते हो, खुद से कर सकते हो, क्योंकि आप एक चीज समझो, किसी भी सिस्टम पर काम कर रहे हो, कुछ भी, भले आप 920 पे क्यों नहीं काम करो, 920 जैसे मैं एग्जांपल बता रहा हूँ, बहुत फेमस स्ट्रेटजी है एक 920, बहुत मैं ज्यादा सुना हूँ आप ही लोगों के मुंह से कि 920 पे जिधर ब्रेक कर रहे हैं, अगर नीचे ब्रेक कर रहा है तो सेल कर लो, ऊपर ब्रेक कर रहा है तो बाई कर लो, ठीक है। तो ठीक है, आप रोज 920 पे बाई सेल करो, आपके तो फिक्स रूल है ना, आपके फिक्स कंडीशन तो है कि अच्छा नीचे ब्रेक करेगा तभी सेल करना है या फिर ऊपर ब्रेक करेगा तभी बाई करना है, तो बस उसी को आप फॉलो करते जाओ सिस्टमेटिक ट्रेडिंग से गाइज। मैं भी गाइज अब पूरी की पूरी तरह से सिस्टमेटिक ट्रेडिंग करता हूँ, और इसीलिए आपने देखा भी होगा कि मैं ट्रेडिंग करता हूँ तो कि मेरे लेवल्स, देखो मैं क्या करता हूँ, मैं थ्री स्टेप, अब कुछ लोगों के स्टेप ज़्यादा हो सकते हैं, कुछ लोगों के कम भी हो सकते हैं। देखो मैं जो यूज करता हूँ मेरा लिए फिक्स है, मेरा एक फिक्स स्ट्रेटजी है, फिक्स सेटअप है जिस पर मैं काम करता हूँ। उसमें क्या आता है, उसमें तीन चीज़ें हैं, मैं अपने लिए बता रहा हूँ। लेवल, पहले मैं लेवल निकालता हूँ कि भैया मेरे कौन से बाई करने के लेवल है, या फिर मैं कहाँ बाई करूँगा, सिंपल शब्द में बोलूँ, या फिर मैं कहाँ सेल करूँगा, ये मेरे हो गए लेवल। इसके बाद आता है स्टेप नंबर टू, मेरा व्यू। भैया व्यू क्या है, अप साइड का ट्रेड प्लान करना है कि डाउन साइड का ट्रेड प्लान करना है। तीसरी कंडीशन में आती है एंट्री, ठीक है, एंट्री कि भैया एंट्री कब करनी है, कहां पर करनी है, ठीक है। जैसे कि आप लोग कंडीशन भी हो गए, सपोर्ट टूटे तो सेल करो, या फिर रेजिस्टेंस टूटे तो बाई करो, जो भी कंडीशन है। तो यहाँ पर एंट्री, तो मैंने अपने सिस्टम को थ्री स्टेप में कन्वर्ट कर दिया, ओनली ओनली तीन स्टेप। तो इससे मेरा क्या हुआ, इससे गाइस मेरा टाइम बच गया, मेरा एफर्ट बच गया, अब मैं सिंपल तरीके से काम कर सकता हूँ। एंट्री करने के बाद देखो, एंट्री करने में मैं आपको लिख के बता रहा हूँ, किसी के हाथ में ये नहीं पता होता कि एंट्री करेगा प्रॉफिट होगा। हाँ, कॉन्फिडेंस रहता है हमेशा कि भैया ट्रेड करोगे प्रॉफिट होगा। क्यों? क्योंकि आपने अपने स्ट्रेटेजी को हर एक तरह के मार्केट में देखो, जैसे मेरा ट्रेडिंग करने का तरीका क्या है कि मैं गैप अप हो या गैप डाउन हो या साइडवेज हो, इंक्लूडिंग न्यूज हो, कोई इवेंट आ गया मार्केट में, मैं किसी भी टाइप के सिचुएशन में अपने रूल्स या फिर अपने सिस्टमेटिक ट्रेडिंग में नथिंग चेंज, कुछ भी चेंज नहीं करता। क्यों? क्योंकि मुझे पता है गाइस कि अगर एक दिन आप चेंज करोगे तो मतलब आप सिस्टम को फॉलो नहीं करें। सिस्टम मतलब क्या हुआ कि उसको फॉलो करना है। तो मेरे को पता है एंट्री में अगर प्रॉफिट हुआ अच्छी बात है, मौज कर रहा हूँ, प्रॉफिट हुआ तो फिर कोई ट्रेड नहीं करूंगा, दूसरा ट्रेड। जरूरी तो है नहीं कि हर ट्रेड में लॉस प्रॉफिट हो जाए। पहले ट्रेड में अगर गलती से लॉस चला गया तो मैंने ये भी रूल्स लिख रखे हैं कि लॉस के बाद नेक्स्ट स्टेप क्या करना है। मैं एक ट्रेड और करता हूँ और सेम क्वांटिटी से करता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मेरे जो सिस्टम है उसके प्रॉफिट्स ज़्यादा हैं और लॉसेस कम है, लॉसेस छोटे हैं प्रॉफिट बड़े हैं, ठीक है। तो मैं दोबारा से लॉस वाले ट्रेड के बाद एक एंट्री करता हूँ और दो ट्रेड के बाद मैं तीसरा कोई ट्रेड नहीं करता। तो इससे बेनिफिट मेरे को क्या क्या मिला? सबसे पहले गाइस देखो मेरा टाइम बच गया, एकदम टाइम बच गया। जो भी मेरे को टाइम लगाना, एफर्ट लगाना, वो अपने एक राइट सिस्टम, राइट स्ट्रेटजी को फॉलो करने में, क्योंकि गाइस आपको ये पता करना बेहद जरूरी है कि ऐसा कौन सा स्ट्रेटजी है, ऐसा कौन सा सेटअप है जो हर एक टाइप के मार्केट में अच्छा रिजल्ट आपको दे सके। क्या हंड्रेड परसेंट आपको मिल जाएगा? बिल्कुल गारंटी नहीं है कि रोज प्रॉफिट हो जाएगा हर तरह के मार्केट में, ऐसा कोई स्ट्रेटजी नहीं है। हाँ, एक्यूरेसी होती है कि भैया मेरी स्टडी 90 परसेंट काम कर रही है, किसी की 85, किसी की 80, ऐसा ऐसा हो सकता है। तो मैं अपने सिस्टम को बनाया हूँ काफी सेटिस्फाइड तरीके से और मैंने थ्री स्टेप में मैं इसको फॉलो करता हूँ। तो आज ही आप लोग भी कुछ ना कुछ, जैसे भी आप लोग ट्रेडिंग करते हो, जरूरी नहीं कि सब लोग मेरा सिस्टम यूज करो यार, जरूरी बिल्कुल नहीं है, लेकिन हाँ सिस्टमेटिक ढंग में जब तक नहीं आओगे, मैं आपको इतना दावे के साथ कह सकता हूँ, या तो आप घूम फिर के जीरो पे आ जाओगे या तो जीरो के बाद भी आ जाओगे। आखिर बताओ मुझे लॉस क्यों होता है? लॉस ज्यादा लोगों के क्यों होता है? देखो सबसे पहला चीज है क्वांटिटी। क्वांटिटी वो बहुत बड़ा बड़ा लगते हैं, कभी 20, कभी 40, कभी 10, ठीक है, तो क्वांटिटी मिसमैच है। सेकेंड थिंग है risk management. रिस्क क्या है? कभी वो हजार रुपए के रिस्क में काम करेंगे, कभी वो दस हजार के रिस्क में काम करेंगे, लॉस हो गया तो गुस्से में आकर के और बड़ा क्वांटिटी बढ़ा देंगे, जिससे उनका लॉस जो रिस्क होता है वो अननेसेसरी बढ़ जाता है और बड़े लॉसेस में वो ले लेते हैं। तीसरी बात होती है ओवर ट्रेडिंग। भैया रिवेंज ट्रेडिंग मतलब एक ट्रेड में लॉस हो रहा है दूसरा ट्रेड कर लो, दूसरे में लॉस हो रहा है तीसरा कर लो, मतलब किसी बात का लॉजिक ही नहीं है, रैंडम ट्रेडिंग। ये तीन चीजों पर जिसमें कंट्रोल कर लोगे ना, मैं इतना आपके दावे के साथ कह सकता हूँ कि कभी भी आप किसी मेजर लॉसेस में नहीं रहोगे। ये तीन ही चीज है, तीन ही चीज की वजह से आदमी 90% जो जनता है ना वो परेशान है लॉस के चक्कर में। तो आप लोग आज से ही अपने अंदर सिस्टमेटिक ट्रेडिंग को यूज करने का ट्राई करो और कमेंट करके बताना ये वीडियो कैसा लगा। इसमें गाइस मैंने अपना काफी ज्यादा एक्सपीरियंस भी शेयर किया है और अगर आप लोग मेरे सिस्टम मेरे स्ट्रेटजी को फॉलो करना चाहते हो कि जय मैं जैसे मैं काम करता हूँ कि लेवल निकाल दिया फिर चुपचाप एंट्री करने का वेट कर रहा हूँ, तो आप लोग वो भी कर सकते हो सीख करके, क्योंकि मेरा जो कॉन्सेप्ट है उसको आपको समझना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। तो उसके लिए टेलीग्राम पर जाओ या फिर व्हाट्सएप पर मैसेज करो, वहां पर आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी।